नमस्कार, RMF News देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ अभी शेक पुंडीर राजनेतिक गलियारों में जिस मामले को लेकर लंबे वक्त से घमासान मचा था उस मामले पराज सुनवाई थी मतलबा सुप्रीम कोट में राहूल गांधी को लेकर मोधी सरनेम को मामले में लेकर सुनवाई थी और उस सुनवाई में सुप्रीम कोट ने राहूल गांधी को बड़ी राहत देते हुए हाई कोट से सवाल किया है क्याकिर आपने दो साल की सजा किस दलील के तहट आपने दो साल की सजा राहूल गांजी को दी है और अब राहूल गांजी की सजा पर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया है और ये स्टे तब तक लगाया गया है जब तक की मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है जब तक मामले की सुनवाई पूरी नहीं हो जाती है ऐसा सुप्रीम कोट का कहना है इसके बाद माना ऐसा जा रहा है कि राहूल गांधी की सदर सेता संसद में अब बहाल हो जाएगी राहूल गांदी के वकील का ऐसा कहना है कि इस फैसले के बाद सुप्रीम कोट के इस फैसले के बाद राहूल गांदी जल्द ही संसद में दिखेंगे Most probably वो सोंबार को होने वाली सदन की कारवाई में शामिल हो सकते हैं तब तक उनकी सजा पर रोक लगाए जाती है माना ऐसा जा रहा है कि अब राहूल गांदी संसद के मौनसून सत्र में जल्द ही आप देखने को मिलेंगे सुप्रिम कोट के फैसले के बाद इसकी कोपी लोकसबा स्पीकर के सचिवाल ले जाएगी इसके बाद लोकसबा स्पीकर राहूल गांदी के सदस्यदा पर फैसला से ले सकते हैं माना ऐसा जा रहा है कि राहूल गांदी के मौनसून सत्र में ही भाग लेने की पूरी उम्मीद है गौरतलाबै की चुनाव आयोग ने वाइनार सीट को उस वक्त खाली रिक्त गोशित कर दिया गया था जब राहूल गांदी को दो साल की सदा सुनाई गई थी Congress Party ने और Congress Party के तमाम नेताओं ने राहूल गांदी की Supreme Court के फैसले का स्वागत किया है और तमाम तरीकी प्रतिकरियाएं आए हैं Congress की तरफ से ट्वीट किया गया है ये नफरत के खिलाफ महबत की जीत है सत्य में वजयते उमर अब्दुल्ला ने भी Supreme Court के फैसले का स्वागत करते वे लिखाया Congratulations to the peoples of why not upon having their representation in the loksabah restored राहूल गांदी Supreme Court अब आपको ये भी बता जूँ कि Supreme Court में सुनवाई के दोरान Supreme Court में High Court से सवाल किया कि आखिर आपने किस दलील को लेकर राहूल गांदी को दो साल की सजा दी क्योंकि राहूल गांदी को जैसी दो साल की सजा दी गई उनकी सदस्यता रद कर दी गई और उनकी सीट को खाली गोशित कर दिया गया जिससे की उनका जो लोकसबा छेतर है वाइनार का उस पर बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है उसकी सीट पर खाली होने से महां के विकासकारियों में और तमाम कारियों में इस चीज़ का फर्क पड़ता है तो सुप्रीम कोट का यही सवाल था इकोट से कि आपने किस दलील पर आखिर क्यों राहूल गांदी को अधिक्तम सजा देने का जो प्राधान है उसके तहे थी सजा दी क्या यह सजा कम नहीं दी जा सकती थी जिससे कि राहूल गांदी को सजा भी मिलती या और उनकी सदस्यता भी ना जाती सुप्रीम कोट के इस फैसले के बाद कॉंग्रेस नेता उन्में रखली गांदी की सजा पर रोक का स्वागत करते हुए बीजेपी पर तीखामला बोला है राहुल çıkा जीजा रोबा वाडरा ने इसका स्वागत करते हुए कहा कि राहूल को परेशान करने की कोशिश की गई थी लेकिन हम इस फैसले का स्वागत करते हैं उधर कॉंग्रेस लेता इमरान प्रताब गड़ी ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि राहूल गांदी संसद के मौन्सून सत्र में हिस्सा लेंगे राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी के लिए सुप्रीम कोट का है फैसला का विराहत भरा है क्योंकि अगर राहूल गांदी की दो साल की सजा बरकरार रहती तो दो साल की वो सजा काटते और उसके बाद 6 साल तक वो किसी भी चुनाओ को लड़ने के लिए आयोग गय थे इसलिए राहूल गांदी की राजनीती सक्रियत तोर पर राजनीती से 8 साल के लिए दूरी बना लेते और 8 साल राजनीती में एक लंबा वक्त होता है इसलिए कॉंग्रेस नेता मिठाईयां बाट रहे हैं अपनी तरह तरह से तमाम तरीकों से अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत कर रहे हैं आप सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर क्या राय रखते हैं अपने राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं। सर्वपत्वम ये कहना चाते हैं कि हमारे सदन में, हमारे संग्विदान में जहां भी जाएएं। इस सदन की हर पड़ी सर में आपको ये देखने को मिलेगी सत्त में वो जायते राहूल गांदी जी के खिलाब जो घिनोना साजिस की रची गई थी आज साबित हुई है कि ये साजिस नाकाम हो चुके है आज सुबे प्रार्थना किये थे हम सब कि राहूल गांदी जी की उनके खिलाब जो जूटे इलजम लगाये गया उससे उन्हें राहत मिले हमारे नया लाइने राहूल गांदी जी की राहत देते हुए सत्त साबित कर दिये हैं कि अभी भी हमारी देश में नया लाइ बोलके एक महान पतिश्टन है जहां लोगों को नय मिलती है ये जीत सत्त की जीत है राहूल गांदी जी की जीत मोदी जी के लिए भारी पड़ेगी अगले दीन राहूल गांदी जी आधी बनकर उतलेंगे जितना साजिस करना है करते जाओ राहूल गांदी जी को रुकने वाला कोई नहीं है